Hey, welcome back to the platform Olympiad Wallah, सबको पढ़ाने वाला, सब कुछ पढ़ाने वाला, और मैं आमिर अंसारी आपका अपना मास्टर, घर का मास्टर। NSEJS का एग्जाम आने वाला है बच्चों, NSEJS का एग्जाम, और मैं आपके सामने अभी रख रहा हूं निकाल के यहाँ पे physics में ऐसा क्या करके चले जाएं कि हमारी नैया पार लग जाए। और पिछले जो पेपर्स आ चुके हैं 2022 और 2023 में, उनका डिटेल्ड एनालिसिस करने वाले हैं। यहां पर उनका डिफिकल्टी लेवल क्या था, एक अंदाजा लगाने वाले हैं कि 2024 में क्या हो सकता है। ठीक है, आओ जल्दी से मैं तुम्हारे सामने सबसे पहले रखूंगा 2022 का एनालिसिस। जल्दी से आओ, देखो वीडियो को शुरू कर रहे हैं। देखो 2022 में क्या हुआ है, पेपर कुछ ऐसा था कि 60 सवाल आए थे। कितने सवाल आए थे? 60 सवाल आए थे। 1 से 48 नंबर तक जो सवाल था वो था सिंगल चॉइस वाला, मतलब एक ही ऑप्शन करेक्ट है। पढ़ लेते हैं आओ जल्दी से क्वेश्चन पेपर पैटर्न को थोड़ा सा डिस्कस करें कि 2022 का पेपर क्या था। 1 से लेकर 48 नंबर के जो सवाल थे वो मल्टीपल चॉइस थे, 4 ऑप्शन गिवन थे, एक ऑप्शन को उसमें चुनना था विद वन करेक्ट अल्टरनेटिव, और सही हो जाने पर मिलते थे 3 नंबर। कितने नंबर मिल रहे हैं? 3 नंबर, और गलत हो जाने पर 1 नंबर काट लिया जाता है। ठीक है, अनअटेम्प्टेड का कोई कुछ नहीं करता, 0 marks, unattempted 0, attempted and correct 3 marks will be awarded, और अगर अटेम्प्टेड है रॉन्ग है minus one marks will be awarded, यानी कि 1 नंबर काट लिया गया आपका। अब, अब 1 टू 48 की कहानी तो आपको समझ में आ गई कि क्या था यहां पर। 49 टू 60, 49 टू 60, 20 20 सवाल थे, 20 सवाल थे biology, 20 सवाल थे physics और 20 सवाल थे chemistry के। तो यहां पर टोटल जो सिंगल चॉइस थे वो थे 48 क्वेश्चंस, और बचे हुए 12 सवाल थे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, मतलब मोर देन वन ऑप्शन वाले, जिनके correct option more than one हो सकते हैं। तो 49 टू 60 जो थे वो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन थे विद वन और more than one correct alternative. इनके सही हो जाने पर मिलते हैं आपको 6 मार्क्स। बहुत ही शानदार, बहुत शानदार। और अगर गलत हो जाता है तो ये अच्छी बात है कि आपका कोई मार्क्स नहीं काटा जाता, और अनअटेम्प्टेड भी अगर आप छोड़ दो तो कोई मार्क्स नहीं काटा जाता। अटेम्प्ट हो गया और सही था, अटेम्प्ट था और सही था, तो मिलते हैं आपको 6 नंबर। तो उम्मीद है आपको पेपर पैटर्न तो बिल्कुल समझ में आया। और इस तरीके से टोटल मार्क्स थे यहां पर 216। 2 घंटे का ये एग्जाम था। मैं बात कर रहा हूं 2022 के NSEJS पेपर की। ठीक है, आओ थोड़ी सी और इंसाइट लेते हैं। ठीक है, मैं यहां पर सिर्फ physics का एनालिसिस आपके सामने रख रहा हूं। ये डिफिकल्टी लेवल है NSEJS 2022 के पेपर का। इसके अंदर physics में 20 सवाल पूछे गए थे, जिसके अंदर थे 4 सवाल बेहद आसान कि 8वीं क्लास का बच्चा इनको उल्टे पांव से टिक कर दे।
उसके बाद थे तेरह सवाल जो कि मीडियम कहे जा सकते हैं कि जिस बच्चे ने थॉरोली पढ़ा हो, बहुत डीप स्टडी भी ना करी हो, बस पढ़ा हो, तेरह सवाल उस बच्चे के भी सही हो जाएंगे। तो चार सवाल तो बेहद आसान थे और तेरह सवाल वो थे जिस बच्चे ने थोड़ा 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 पढ़ रखा है वो भी उन सवालों को बिल्कुल सही करके आ रहा है। और बची बात तीन सवाल की जिनको हम थोड़ा सा कंसीडर कर रहे हैं कि हाँ ये एट नाइन टेंथ के हिसाब से कुछ अच्छा सवाल था, ठीक है। तो चार, तेरह और तीन मिलके हो जाते हैं बीस सवाल। ये था physics का एनालिसिस 2022 NSEJS के पेपर का। मैं आपको यही नहीं अभी थोड़ा सा और लेकर आगे जाता हूं जिसमें मैं आपको इन डेप्थ बताऊंगा कि किस टॉपिक से कहां सवाल आया, कितने नंबर का सवाल पूछा गया और कौन-कौन से टॉपिक 2022 से समझ में आते हैं कि इंपॉर्टेंट है, 2023 से समझ में आते हैं इंपॉर्टेंट है, और पुराने 2015 से 2019 तक के सवाल देखे जाते हैं तो पता लगता है कि हाँ इंपॉर्टेंट है। आओ देखते हैं। chemistry का यहां पर एनालिसिस है, तो chemistry और biology की वीडियो इंडिविजुअली आ रही है आपके लिए, तो तैयार रहो उनके एनालिसिस के लिए भी। फिलहाल मैं आपके साथ सिर्फ physics का एनालिसिस रख रहा हूं। यहां पर 2022 का जो ये पेपर था, एक सवाल है वर्क पावर एनर्जी से, वर्क पावर एनर्जी से सवाल आया है। Work power energy, force and laws of motion से तीन नंबर का सवाल, तीन नंबर का सवाल, मीडियम लेवल, मीडियम लेवल। समझ में आई ये बात आपको? नेक्स्ट, नेक्स्ट यहां पर मोशन काइनेमेटिक्स से सवाल पूछा गया, ग्राफिकल सवाल था। यहां पर सिंगल करेक्ट क्वेश्चन था, तीन नंबर में पूछा गया। ग्रेविटेशन का एक सवाल था, ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी से, यह भी सिंगल करेक्ट था, डिफिकल्ट में आया तीन नंबर में। बात समझ में आई आपको? साउंड टॉपिक से, इको सब टॉपिक से यहां पर सिंगल करेक्ट ऑप्शन में तीन नंबर का एक मीडियम सवाल पूछा गया। ग्रेविटेशन का दोबारा क्वेश्चन एक आया डेंसिटी से रिलेटेड, ये भी सिंगल करेक्ट था, थोड़ा सा डिफिकल्ट था। यानी आप देख रहे हो कि ग्रेविटेशन का थोड़ा सा डिफिकल्ट डिफिकल्ट में रखा गया है तीन नंबर का। समझ में आ रही बात आपको? तो ये मेन मेन टॉपिक अभी हम देख रहे हैं। एक हमें मिला है work energy, laws of motion, laws of motion ये काइनेमेटिक हो गया। ग्रेविटेशन के दो सवाल यहां पर हमें डिफिकल्ट दिख रहे हैं, बाकी मीडियम है। और यहां पर प्रॉपर्टीज ऑफ बल्क मैटर, इसके अंदर फ्लूइड की हम बातें करते हैं, फ्लूइड फ्लूइड मैकेनिक्स की बातें कर रहे हैं। उसके अंदर से जो सवाल पूछा गया बॉयंसी के ऊपर, आर्किमिडीज प्रिंसिपल बॉयंसी के ऊपर पूछा गया, सिंगल करेक्ट था, थोड़ा सा डिफिकल्ट था, तीन नंबर में पूछा गया। लाइट टॉपिक से आपको सवाल देखने के लिए मिल रहा है, सिंपल प्लेन मिरर से मीडियम सवाल था, मीडियम उसका लेवल था, तीन नंबर यहां पर अवॉर्डेड। और यहां पर मैग्नेटिज्म से एक सवाल पूछा गया, सोलेनॉइड, मीडियम लेवल तीन नंबर के लिए। ग्रेविटेशन से फिर आया फ्लोटेशन पर based, pressure exerted by liquid, तो आप ग्रेविटेशन को हल्के में नहीं ले सकते। यहां से एक बात समझ में आ रही होगी आपको, multiple choice question, single correct question, medium तीन नंबर के लिए। नेक्स्ट, मैग्नेटिक इफेक्ट्स ऑफ करंट से force on charge in force on moving charge in magnetic field, easy सवाल पूछा गया 3 नंबर के लिए। Human eye and the colourful के लिए scattering, human eye and the colourful chapter में से सब टॉपिक स्कैटरिंग से इजी सवाल पूछा गया 3 नंबर के लिए। मोशन ग्राफ्स के क्वेश्चन बेहद इंपॉर्टेंट होते हैं काइनेमेटिक्स में। ग्राफिकल क्वेश्चन को फिर से उठाया गया और यहां पर इजी में रखा गया। पहला मीडियम था, ये वाला इजी है। इलेक्ट्रिसिटी टॉपिक से देखो, इलेक्ट्रिकल पावर से जुड़ा एक टॉपिक यहाँ पे टच किया गया, मीडियम था 3 नंबर में। समझ में आई बात आपको? तो दो सवाल टफ जो थे वो ग्रेविटेशन ले गया 2022 में। फिर यहां पर मेजरमेंट्स में एरर टॉपिक से इजी सवाल पूछा गया 3 नंबर के लिए। फिर मेजरमेंट से बात की, परसेंटेज एरर मीडियम लेवल को टच करते हुए 3 नंबर का सवाल पूछा गया। लॉज एंड मोशन पहले भी आ चुका है, अभी फिर आया है। यहां पर कनेक्टेड मोशन की बात है, डिफिकल्ट कंसीडर किया जाता है 6 नंबर। ये डिफिकल्ट इसलिए कंसीडर किया जा रहा है क्योंकि यहां पर ये 11वीं का कॉन्सेप्ट है, 11th क्लास में इस टॉपिक को पढ़ाया जाता है, लेकिन जब तैयारी कराते हैं हम बच्चों को तो वहीं पर पढ़ाते हैं कंस्ट्रेंट मोशन। समझ में आई बात आपको? तो ये डिफिकल्ट नहीं रह जाता जो बच्चे पढ़े हुए हैं उनके लिए, ठीक है। रे ऑप्टिक्स, रे ऑप्टिक्स यानी कि लाइट से ही जुड़ी कहीं बात हो रही है, रिफ्लेक्शन रिफ्रैक्शन से। यहां पर लाइट से बेहद सवाल आ रहे हैं, देखा आपने पहले भी दो हैं, यहां पर भी एक 6 नंबर में पूछा गया। मीडियम सवाल है, मीडियम लेवल का सवाल है। तो लाइट जिस बच्चे ने 2022 में करी थी, इसको स्टडी कर लिया था, बढ़िया मार्क्स स्कोर करके गया। नेक्स्ट हम देख रहे हैं यहां पर इलेक्ट्रिसिटी से टच करते हुए रेजिस्टेंस का एक इजी कॉन्सेप्ट होता है, मीडियम लेवल का यहां पर सवाल 6 नंबर में पूछा गया। वर्क एनर्जी बेहद इंपॉर्टेंट, बेहद इंपॉर्टेंट, कोलिजन टॉपिक को टच करते हुए मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन 6 नंबर का पूछा गया। तो यहां से यही कंक्लूड हो रहा है, मेरे पास ये कंक्लूड हो रहा है कि एक तो ग्रेविटेशन मैं हल्के में नहीं ले सकता, ग्रेविटेशन टॉपिक मैं करूंगा ही करूंगा, ठीक है। वर्क एनर्जी एंड पावर, ये वर्क पावर एनर्जी वाला टॉपिक भी मैं करूंगा ही करूंगा। मैं काइनेमेटिक्स भी करूंगा, मैं काइनेमेटिक्स जरूर करूंगा, मैं काइनेमेटिक्स जरूर करूंगा, मैं न्यूटन लॉज ऑफ मोशन को जरूर करूंगा। और मास्टर बचता क्या है, सब कुछ तो चले जा रहा है। अरे रुको तो मेरी बात तो सुनो। Must do topics की अगर मैं बात करूं तो gravitation, work power energy, kinematics, NLM. और यहां पर एक आता है, एक आता है आपका, अ, ट्वेल्थ, अ, टेंथ वाले सिलेबस में इलेक्ट्रिसिटी। इलेक्ट्रिसिटी को जरूर करना है, इलेक्ट्रिसिटी जरूर करना है और लाइट को जरूर करना है, इसको हल्के में बिल्कुल नहीं ले सकते। समझ में आ रही बात आपको? फ्लूइड्स भी बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन अगर आप Must-Do topics की बात करोगे तो ये तो करने ही करने हैं। एसएचएम वेव भी अच्छे टॉपिक हैं, लेकिन आप देखो कि बहुत उससे टच नहीं किया गया। तो 2022 के बेसिस पे मैं अगर आपके सामने बात रखूं तो ये है बात, समझ में आई आपको? ठीक है, यहां पर इतनी बात डिस्कस करने के बाद 2023 की तरफ चलते हैं। 2023 में क्या हुआ है, 2023 को देखेंगे। 2023 का जो पेपर हुआ वो हुआ 26 नवंबर 2023 को। इस पेपर को NSEJS जनरली IAPT ऑर्गेनाइज करवाता है, Indian association of physics teachers. तो इन्होंने ऑर्गेनाइज कराया था 26 नवंबर को। पेपर पैटर्न बिल्कुल 2022 वाला फॉलो किया गया। यहां पर सेम पार्ट ए वन, पहले पार्ट में 1 से लेकर 48 सवाल तक, question number 1 to question number 48, यहां पर 4 अल्टरनेटिव थे जिसमें से सिर्फ एक ही ऑप्शन करेक्ट था। यह बिल्कुल 2022 वाला पैटर्न ही रिपीट कराया गया। और क्वेश्चन नंबर 49 से 60 के बीच में, क्वेश्चन नंबर 49 से 60 के बीच में जो सवाल यहां पर थे उनके 4 अल्टरनेटिव्स थे जिसमें आपको मोर देन वन ऑप्शन भी करेक्ट मिल सकते हैं। वहां पर more than one, more than one option भी करेक्ट हो सकते हैं। ठीक है, तो आपको सारे कलर, अ, सारे करेक्ट अल्टरनेटिव्स अगर मार्क हो जाते हैं, आपसे वो क्वेश्चन सही अटेम्प्ट हो जाता है, तो वही उसी तरह 6 मार्क्स मिल रहे थे और अनअटेम्प्टेड के लिए 0, रॉन्ग अटेम्प्टेड के लिए 0 मार्क्स मिल रहे थे। करेक्ट है, करेक्ट है, सारे करेक्ट ऑप्शन जो थे वो सब आपने टिक करे हैं तभी आपको 6 नंबर मिलेंगे। ऐसा नहीं कि मेरे चार, अ, चारों ही उसके ऑप्शन सही थे, मैंने सिर्फ 2 करेक्ट किए तो मुझे आधे मार्क्स मिलने चाहिए, ऐसा नहीं होगा। अगर सारे सही ऑप्शन जो थे वो आपने करेक्ट किए हैं तो ही आपको 6 नंबर मिलेंगे, अदरवाइज आपको कोई मार्क नहीं मिलेगा। ठीक है, अ, तो करेक्ट वाले के लिए आपको 3 मार्क्स मिल रहे हैं, बिल्कुल, अ, करेक्ट जो सिंगल चॉइस क्वेश्चन थे यहां पर इनके लिए आपको करेक्ट ऑप्शन के लिए, करेक्ट क्वेश्चन के लिए 3 नंबर मिल रहे हैं और अनअटेम्प्टेड के लिए minus one. While in more than one correct option वहां पर 6 मार्क्स हैं करेक्ट के लिए, जो सारे सही थे आपने सारे मार्क किए तो मिले 6 मार्क्स, अनअटेम्प्टेड के लिए मिले आपको 0 मार्क। तो आगे चल रहे हैं, यहां पर इसका एनालिसिस देखते हैं। सब्जेक्ट वाइज इसका जो एनालिसिस है वो कुछ ऐसा है। मैं आपके सामने सिर्फ और सिर्फ physics की बात रख रहा हूं। physics, biology और chemistry के लिए अलग से 2 वीडियो आएंगी आपके सामने, NSEJS का डिटेल्ड एनालिसिस और Must-Do topics कौन से हैं इसके बारे में भी आपको उसमें बताया जाएगा। फिलहाल physics में हम देख रहे हैं कि नंबर ऑफ क्वेश्चंस यहां पर इजी वाले में कितने थे, 4 सवाल आसान थे, जैसे कि वहां पे 20 सवाल में से कितने थे, 4 आसान, 12-13 मीडियम और 3 थे टफ जिनको कहा जा सकता है। और टफ भी वो जिन बच्चों का वो टॉपिक पढ़ा हुआ नहीं था, जिन बच्चों के वो topics भी पढ़े हुए तो उनके लिए वो जिनको ये डिफिकल्ट बोल रहे हैं वो भी आसान है। तो देखो 4 सवाल तो यहां पर इजी ये खुद ही कह रहे हैं कि हाँ बच्चों के लेवल के हिसाब से है। यहां पर मीडियम 12 सवाल पूछे गए मीडियम लेवल के, जिन्होंने पढ़ रखा था, बहुत डीप स्टडी भी नहीं थी, तब भी वो उन सवालों को सही करके आ सकते हैं। तो 12 सवाल उनमें से हैं। उसके बाद डिफिकल्ट सवाल यहां पर 4 थे, डिफिकल्ट सवाल यहां पर 4 थे।
2022 में 13 मीडियम थे और 3 डिफिकल्ट थे, यहां पर 12 मीडियम हैं और 4 डिफिकल्ट हैं। तो टोटल क्वेश्चन हो सक हो गए हैं 20। टोटल मार्क्स physics में मिल रहे हैं 72। समझ में आई बात? physics physics का जो कंट्रीब्यूशन था वो 72 था, 72 फॉर chemistry एंड 72 फॉर biology. तो इसमें देखते हैं कि क्या-क्या सवाल थे, किस तरीके से क्या लेवल था। आइए देखते हैं 2023 का पैटर्न। तो यहां पर वर्क एंड एनर्जी, बाबा ये बिल्कुल पीछा नहीं छोड़ रहा है, 2022 में भी इसने पीछा नहीं छोड़ा, 2023 में भी। काइनेटिक एनर्जी से जुड़ा हुआ सवाल इजी था 3 नंबर के लिए। इलेक्ट्रिसिटी टॉपिक से रेजिस्टेंस, वहां पर भी रेजिस्टेंस का सवाल, कॉम्बिनेशन का सवाल था, यहां पर भी रेजिस्टेंस से जुड़ा एक सवाल पूछा गया, लेवल मीडियम रखा गया, 3 नंबर के लिए पूछा गया। साउंड, साउंड से एक सवाल है हमारा यहां पर 3 नंबर में, लेवल मीडियम है। Factors affecting the speed of sound, बिल्कुल मेन हेडिंग, टिका टिकाया सवाल, कोई दिक्कत नहीं। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन यानी कि मैग्नेटिज्म, मैग्नेटिज्म से जुड़ा हुआ लेंज लॉ पर बेस्ड एक मीडियम सवाल। ग्रेविटेशन फिर आया यहां पर हमारे सामने, pressure exerted by liquid, same topic 2022 में टच किया, सेम टॉपिक 2023 में टच किया, इजी सवाल पूछा गया 3 नंबर के साथ। लाइट टॉपिक से रिफ्रैक्शन थ्रू कॉन्वेक्स लेंस पूछा गया, मीडियम, मीडियम लेवल था, 3 नंबर में पूछा गया। वर्क एंड एनर्जी, देख रहे हो वर्क एंड एनर्जी, भैया बिल्कुल मैं तो कह रहा हूं कि वर्क पावर एंड एनर्जी कतई रिस्क ना लेना, ये तो करके ही जाना। कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी पर बेस्ड मीडियम सवाल था 3 नंबर के लिए। तो कितने सवाल हमारे यहां पर हो चुके हैं अभी? 7 सवाल हम देख चुके हैं, बाकी के सवाल देखते हैं। physics इलेक्ट्रिसिटी से फिर और भैया कॉम्बिनेशन ऑफ रेजिस्टेंस से तीसरा सवाल मैं आपको दिखा रहा हूं 2022 और 2023 में डिफिकल्ट पूछा गया 3 नंबर के लिए। ग्रेविटेशन फिर से आया, प्रेशर वही बॉयंसी वाली बात, कुछ ऐसा आ, मैं यहां पर समझ रहा हूं कि प्रेशर से जुड़ी वही बात होगी। फ्लूइड था वहां पर, वहां पर फ्लूइड से जुड़ा ही था, यहां पर प्रेशर, यहां पर भी फ्लूइड से ही जुड़ा होगा। मीडियम 3, इस वाले पेपर का मुझे भी क्वेश्चन याद नहीं आ रहा है, लेकिन है कहीं फ्लूइड से जुड़ा हुआ ही। फिर इलेक्ट्रिसिटी आई, electricity heating effect of current, resistance के 2 सवाल पूछने के बाद हीटिंग इफेक्ट ऑफ करंट से बात हो रही है, मीडियम ही सवाल है, 3 नंबर का सवाल है। लाइट टॉपिक से reflection through convex mirror, easy सवाल, 8वीं क्लास के लेवल का सवाल है, मुझे याद है 8वीं क्लास के लेवल का सवाल है, आसान सवाल है, 3 नंबर का। इलेक्ट्रिसिटी, भैया मैं इलेक्ट्रिसिटी को भी उसी खाने में डालना चाहता हूं जहां पे मैंने वर्क एनर्जी एंड पावर डाला है, तो इलेक्ट्रिसिटी और वर्क पावर एनर्जी को छोड़ने का कतई रिस्क नहीं ले सकते। अगर आप फॉर्म फिल कर रहे हैं तो आपको electricity, work energy, work power energy, kinematics, भाई ये तो करके ही जाना है। Combination of resistance medium level का सवाल 3 नंबर में। वर्क एनर्जी फिर से आ गया, मैं क्या ही बोलूं, सीधा बात समझो, तीन नंबर में पूछा गया। थोड़ा लेवल बढ़ाया, लेकिन अगर पढ़ा हुआ है तो वो लेवल टफ टफ नहीं है। मेरी इन बातों को दिमाग में बिठा लो, यकीन करो मेरा, मैं जब पढ़ाऊं, ये जब पढ़ा रहा हूं टॉपिक क्लास में, तो बच्चे वो सवाल भी कर ले जाते हैं जो ग्यारहवीं बारहवीं के बच्चे करने में मुश्किल मानते हैं। Magnetic effects of current, force between two parallel current carrying conductor, medium सवाल था तीन नंबर के लिए। थर्मल प्रॉपर्टीज ऑफ मैटर पहली बार अभी हमने देखा 2022-23 में पहली बार इसका सवाल आया। टेम्परेचर पर बेस्ड, टेम्परेचर पर बेस्ड बेसिक सवाल तीन नंबर का, बेसिक सवाल तीन नंबर का, इजी। ग्रेविटेशन आया हमारे पास, ऑर्बिटल वेलोसिटी ये सैटेलाइट से जुड़ा थोड़ा सा कॉन्सेप्ट पढ़ाया जाता है, मीडियम लेवल है तीन नंबर के लिए, मीडियम लेवल तीन नंबर के लिए एक सवाल पूछा गया। वर्क एंड एनर्जी मैं कुछ नहीं कहना चाहूंगा, डिफिकल्ट है, छह नंबर का। ये था एक मोटर, मोटर वाटर पंप जो होता है वो वाला मोटर पानी चढ़ा रहा है ऊपर, उसकी एफिशिएंसी कितनी है, उसकी एफिशिएंसी कितनी है, अब कितनी एनर्जी खर्च होगी कि पानी वहां चढ़ जाए, ये इस लेवल का सवाल था। इसको छह नंबर में पूछा गया, आसान सवाल था, इसको डिफिकल्ट उनके लिए कहा जाएगा जिन्होंने उस टॉपिक को कभी टच नहीं किया। इलेक्ट्रिसिटी, इलेक्ट्रिसिटी फिर से आई, इलेक्ट्रिकल पावर, एक अभी हीटिंग इफेक्ट पर पूछा गया, अभी इलेक्ट्रिकल पावर से पूछा गया, ये भी छह नंबर के लिए। ग्रेविटेशन आर्किमिडीज प्रिंसिपल, मैं अभी भी पीछे भी बोल के आया कि आर्किमिडीज प्रिंसिपल से जुड़े जितने कॉन्सेप्ट हैं, फ्लूइड है, ग्रेविटेशन में यहां पर इससे इसको जोड़ रहे हैं, लेकिन ये फ्लूइड का टॉपिक है, इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट है। ग्रेविटेशन से जुड़ा जितना भी काम तुम देख रहे हो इंपॉर्टेंट है, ठीक है। डिफिकल्ट उठाया गया सवाल छह नंबर के लिए, मैं फिर बता रहा हूं कि ये डिफिकल्ट उन बच्चों के लिए था, मुझे सवाल बिल्कुल याद है, जिन्होंने उस टॉपिक को कभी ना देखा ना समझा, जिनको थोड़ा सा भी आइडिया था उनसे वो सवाल हुआ है, ठीक है। मोशन पर based velocity time graph, graphical analysis बेहद इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर मीडियम लेवल का सवाल छह नंबर से टच किया गया। तो मैं आपके सामने इन दो पेपर के एनालिसिस के बाद इतनी बात तो कह ही सकता हूं कि भैया 2015-16 का भी एक छोटा सा एनालिसिस है, यहाँ पर देख लेते हैं। 2015-16 पुराने होते जा रहे हैं पेपर्स, तो मैंने और नहीं उठाए थे। यहाँ पर ये total 20 questions asked from physics NSEJS paper IJSO stage 1, IJSO की स्टेज 1 NSEJS को ही कहा जाता है। यहाँ पर चार क्वेश्चन थे एनएलएम से, चार क्वेश्चन पूछे गए इलेक्ट्रिसिटी से, तीन क्वेश्चन थे लाइट से, दो क्वेश्चन थे वर्क एनर्जी एंड पावर से, सर्कुलर मोशन एसएचएम से एक सवाल था, ठीक है, और फ्लूइड, इन सब से एक एक सवाल है। तो आप क्या कंक्लूड कर सकते हो मेरे साथ, मेरे साथ आप क्या कंक्लूड कर सकते हो बताओ जरा सा, क्या कंक्लूड करोगे? सर मैं ये कंक्लूड कर सकता हूं कि मैं अब कतई वर्क एनर्जी एंड पावर नहीं छोड़ूंगा। क्या कंक्लूड कर सकते हो अब बोलो?
मैं लिख रहा हूं यहां पर वो topics जो आपको करके ही जाने हैं बाबा, बिल्कुल बिल्कुल करके ही जाने हैं। एक कौन सा है, अगर आप ट्वेल्थ की बात करो, टेंथ के टॉपिक की बात करो तो लाइट है, एक इलेक्ट्रिसिटी है। ये दो topics पर जितने सवाल करके जा सको उतने सवाल करके जाओ, ठीक है। और यहां पर एक काइनेमेटिक्स है, काइनेमेटिक्स जिसको हम क्या कह रहे हैं, मोशन कह रहे हैं, काइनेमेटिक्स, काइनेमेटिक्स, काइनेमेटिक्स। यहां पर इसको मोशन भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? मोशन भी कहा जाता है। चाहे तो आप इसको क्या कह दो, मोशन, ठीक है। और इसके अंदर स्पेसिफिकली कौन सा topic, graphical analysis, graphical analysis, graphical analysis करके जाएंगे मेरे बच्चे, क्वेश्चन बनेगा ही बनेगा। और कौन सा टॉपिक है यहाँ पर, Newton laws of motion, Newton laws of motion, समझ में आ रही बात आपको। और यहाँ पर एक सवाल, आ, कौन सा टॉपिक है आपका, work energy and power, work power energy, work energy and power. और एक आपका ग्रेविटेशन। बाबा बिल्कुल हल्के में नहीं ले सकते, Must-Do topics हैं, करके ही जाना है, मजा आ जाएगा पेपर देके भैया। NSEJS का पेपर डेढ़ सौ रुपए में, मात्र डेढ़ सौ रुपए में आप ऐसा सम्मान पा सकते हो कि अपने जीवन काल में जिंदगी भर आप इसके मजे लूट सकते हो अगर एक बार आपने NSEJS का एग्जाम क्रैक किया। इसके बाद तीन स्टेजेस और होती हैं, वो भी डेढ़ सौ रुपए के अंदर ही होती हैं। एक बार फॉर्म फिल करना है, NSEJS क्रैक करने के बाद, NSEJS क्रैक करने के बाद एक छोटा सा पॉइंट और सुन के जाओ, छोटा सा पॉइंट और सुन के जाओ। डेढ़ सौ रुपए में आप फॉर्म फिल करते हो, डेढ़ सौ रुपए में NSEJS, NSEJS ये क्या है, स्टेज वन है। क्या है ये, स्टेज वन। स्टेज सेकंड, इसको क्रैक करके, इसको क्रैक करने के बाद 300 बच्चे सिलेक्ट किए जाते हैं, मात्र 300 बच्चे। वो लिखते हैं Indian National Junior Science Olympiad, INJSO, Indian National Junior Science Olympiad. यहां से फिल्टर होके आते हैं 35 बच्चे, वो लिखते हैं OCSE exam, orientation cum selection exam. और यहां 35 में से 6 बच्चे सिलेक्ट होते हैं जो जाते हैं विदेश, international olympiad in junior science. तो बाबा यहां तक जो बच्चे पहुंच जाते हैं, जिनको मेडल मिल जाता है, ये वो बच्चे होते हैं जो rank one IIT JEE, rank one NEET से भी ऊपर कहीं रखे जाते हैं। तो स्टैनफोर्ड, MIT, बड़ी-बड़ी इंस्टीट्यूट्स में डायरेक्ट एडमिशन मिलता है इन बच्चों को जो यहाँ कहीं इस लेवल तक आते हैं। तो बेहद प्रेस्टीजियस एग्जाम है, बेहद प्रेस्टीजियस एग्जाम है, बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट मिलती है उन बच्चों को। तो बिल्कुल हल्के में ना लो इस एग्जाम को, अपना दिल और दिमाग दोनों फोकस करके लगाओ NSEJS के पेपर में, स्टेज वन क्रैक करो। फिर मिलते हैं आपसे स्टेज सेकंड में। तो स्टेज सेकंड के लिए फिर मिलेंगे आपसे, दूसरे आईजेएसओ इनके ऊपर वीडियोस बनाएंगे, तैयारी करेंगे। पहले NSEJS को क्रैक करते हैं। आप कोई भी सवाल पूछ सकते हैं, जवाब आपको मिलेगा। प्रॉपर हेल्पलाइन आपके लिए अवेलेबल हैं। अपनी कोई भी क्वेरीज हो प्लीज़ आप यहाँ पर कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, ठीक है। तो ये था इस वीडियो में, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए alrighty then, see you soon, bye bye, enjoy.